आज की कहानी एक बड़े शहर से शुरू होती है, जिसमें मीरा नाम की एक औरत अकेली रहती थी। कई साल पहले वो औरतों की स्पेशल डॉक्टर हुआ करती थी, लेकिन नौकरी छोड़ने के बाद उसने डम्पलिंग बनाना शुरू कर दिया था। वो ये डम्पलिंग सिर्फ खास लोगों के लिए ही बनाती थी, क्योंकि उसका मानना था कि जो भी उसके डम्पलिंग खाता है वो हमेशा जवान रहता है। आज एक बड़ी सी गाड़ी उस बिल्डिंग के बाहर आकर रुकती है जिसमें मीरा का घर था। गाड़ी से निकलने वाली औरत का नाम ली था और वो जहाँ मीरा से मिलने आई थी। कई लोगों से मीरा का घर पूछने के बाद आखिर में उसे मीरा का घर मिल ही गया था। दरअसल ली एक पुरानी एक्ट्रेस थी और शादी के बाद उसने एक्टिंग छोड़ दी थी। वो आकर मीरा से कहती है, मेरी एक सहेली ने मुझे तुम्हारे डम्पलिंग के बारे में बताया था। मेरी उम्र चालीस के आसपास की है, लेकिन मैं तीस की दिखना चाहती हूँ। ये सुनकर मीरा कहती है, अगर तुम कीमत चुका सकती हो तो मैं तुम्हें जरूर डम्पलिंग खिलाऊंगी, लेकिन मेरी एक बात याद रखना, मेरे डम्पलिंग तभी असर करेंगे अगर तुम उन्हें गर्मा गर्म खाओगी। मैं ये डम्पलिंग सिर्फ अपने घर में बनाती हूँ और अगर तुम इन्हें गर्मा गर्म खाना चाहती हो तो तुम्हें यहाँ रोज आना होगा। ली उसकी हर बात मान जाती है, जिसके बाद मीरा उसके लिए डम्पलिंग बनाने लग जाती है। अब ली एक कमरे में डम्पलिंग का इंतजार कर रही थी, जबकि मीरा उन्हें बनाने में जुट गई थी। वैसे मीरा ने आज तक अपने स्पेशल डम्पलिंग की रेसिपी किसी को नहीं बताई थी और ना ही उसने आज तक किसी को ये बताया था कि वो अपने डम्पलिंग में क्या डालती है। हालांकि उसके डम्पलिंग का स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, लेकिन फिर भी ली जैसे लोग उन्हें खा लेते थे क्योंकि वो हर हाल में जवान दिखना चाहते थे। वैसे आपको बता दें कि ली इसलिए जवान दिखना चाहती थी क्योंकि उसका पति उसकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता था। बस अपने पति का प्यार पाने के लिए वो रोज मीरा के पास आने लगती है ताकि वो उसके डम्पलिंग खाकर फिर से जवान दिखने लगे। अब मिलते हैं ली के पति जैन से। जैन एक अमीर बिजनेसमैन था और बिजनेस के चलते वो कई कई दिन घर से बाहर रहता था। जैन इतना अमीर था कि वो ली को छोटे मोटे खर्चों के लिए भी मोटी मोटी रकम देता था। एक महीने बाद एक दिन जब ली मीरा के घर थी तो वो उससे कहती है, मैं जल्दी जवान दिखना चाहती हूँ मीरा, लेकिन तुम्हारे डम्पलिंग ने अभी तक असर नहीं किया। यह सुनकर मीरा उसे समझाते हुए कहती है कि तुम्हें थोड़ा और इंतजार करना होगा। इसके बाद ली वहाँ से चली जाती है और तभी मीरा के घर एक औरत आती है। इस औरत का नाम चिंग था और उसके साथ उसकी नाबालिग बेटी कैट भी यहाँ आई थी। चिंग मीरा से कहती है, मुझे जैसे ही पता चला कि तुम पहले लेडीज डॉक्टर थी तो मैं भागी भागी तुम्हारे पास आ गई। मुझे तुम्हारी मदद की बहुत जरूरत है मीरा। दरअसल चिंग की बेटी कैट प्रेग्नेंट थी और चिंग चाहती थी कि मीरा उसकी बेटी का अबॉर्शन कर दे। ये बच्चा किसी और का नहीं बल्कि चिंग के पति यानी कैट के बाप का था। वो एक शराबी आदमी था और वो शराब पीकर अक्सर कैट के साथ जबरदस्ती किया करता था। चिंग के सब बताने के बाद मीरा कैट की जांच करती है और फिर कहती है, बच्चा तो पाँच महीने का हो चुका है और अब मैं कुछ नहीं कर सकती। इस हालात में अगर मैं कुछ करने की कोशिश करूंगी तो तुम्हारी बेटी की मौत भी हो सकती है।
ये सुनकर चिंग उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है कि तुम्हें हमारी मदद करनी चाहिए, मगर मीरा उसकी मदद करने को तैयार नहीं थी। कुछ दिनों बाद चिंग फिर से मीरा के पास आती है और उसके बार बार कहने पर मीरा उसकी मदद करने को तैयार हो जाती है। उसने किसी तरह कैट का अबॉर्शन कर उनकी मदद कर दी थी, जिसके बाद चिंग उसका बहुत बहुत धन्यवाद करती है। अगले दिन सुबह आज ली फिर से मीरा के घर डम्पलिंग खाने आई थी। उसे देखकर मीरा डम्पलिंग बनाने लग जाती है और इसी बीच ली उसे चुपके से देखने लग जाती है। दरअसल ली ये देखना चाहती थी कि मीरा अपने डम्पलिंग कैसे बनाती है और उनमें ऐसा क्या डालती है जिसे खाकर लोग जवान हो जाते हैं। मगर जैसे ही ली को पता चलता है कि मीरा अपने डम्पलिंग में अनबॉर्न बेबीज का मीट इस्तेमाल करती है तो वो डर कर वहाँ से भाग जाती है। लेकिन भागते भागते अचानक वो रुक जाती है और रुककर कुछ सोचने लग जाती है। दरअसल ली हर हाल में जवान दिखना चाहती थी और इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकती थी। बस अपनी यही इच्छा पूरी करने के लिए वो मीरा के घर वापस लौट आई थी। अब मीरा उसे बताती है, ये अनबॉर्न बेबी कैट नाम की लड़की का है। वो एक जवान लड़की थी और ये उसका फर्स्ट बेबी था। मैंने जब जब फर्स्ट बेबी का इस्तेमाल अपने डम्पलिंग में किया है तो उसके नतीजे बहुत अच्छे आए हैं। इसके बाद वो ली के सामने ही डम्पलिंग बनाने लग जाती है और जब डम्पलिंग बन जाते हैं तो ली उन्हें आराम से खा जाती है। दरअसल मीरा पहले लेडीज डॉक्टर थी, लेकिन जब उसकी उम्र काफी हो जाती है तो वो नौकरी से रिटायर हो जाती है। लेकिन रिटायर होने के बाद भी वो हॉस्पिटल में जाती थी और वहाँ से अनबॉर्न बेबीज को ले आती थी। हॉस्पिटल वालों को लगता था कि वो अनबॉर्न बेबीज को दफन कर एक नेक काम कर रही है, जबकि हकीकत तो ये थी कि वो उन बेबीज को खा जाती थी। मीरा के पास डम्पलिंग की एक स्पेशल रेसिपी थी जिसमें बताया गया था कि बेबीज को खाने के बाद आप हमेशा जवान रहेंगे। मीरा कई सालों से बेबीज को खा रही थी और वो अमीर लोगों को भी खिलाती थी ताकि उसका घर चल सके। वैसे मीरा की उम्र साठ के आसपास की थी, लेकिन फिर भी वो दिखती तीस की थी। वो खुद भी कैनिबल थी और उसने ना जाने कितने और लोगों को भी कैनिबल बनाया था। कुछ दिनों बाद अब ली काफी जवान दिखने लगी थी और उसकी जवानी देखकर उसका पति भी काफी हैरान था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी बीवी दिन ब दिन इतनी खूबसूरत कैसे हो रही है। एक दिन जैन अपने काम से पहले लौट आया था और उस समय ली नहा रही थी। वो मीरा को फोन कर कहती है, तुम्हारे डम्पलिंग खाकर मैं जवान तो हो गई हूँ, लेकिन मेरे शरीर से बदबू आने लग गई है। जैन ने ली की पूरी बात सुन ली थी और तभी मीरा ली से कहती है, तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये इस बात का अच्छा संकेत है कि मेरे डम्पलिंग ने अपना काम शुरू कर दिया है। ये बदबू कुछ ही दिन रहेगी और जब तुम फिर से डम्पलिंग खाओगी तो ये अपने आप हट जाएगी। अब ली कहती है, मुझे तुम पर पूरा यकीन है मीरा, तभी तो जवान रहने के चक्कर में मैं भी कैनिबल बन गई। मुझे और डम्पलिंग चाहिए ताकि मैं और जवान दिख सकूं। इस पर मीरा उसे कुछ दिन इंतजार करने को कहती है ताकि वो किसी अनबॉर्न बेबी का इंतजाम कर सके। मगर वो दोनों इस बात से पूरी तरह अनजान थी कि जैन ने उनकी सारी बातें सुन ली हैं।
उसी रात जैन ने किसी तरह मीरा के घर का पता कर लिया था, जिसके बाद वो सीधा मीरा के घर पहुंच गया था। वो मीरा को बताता है कि मैं ली का पति जैन हूँ और मैं भी कैनिबल बनना चाहता हूँ ताकि मैं भी जवान दिख सकूँ। उसकी बात मानकर मीरा उसे बैठने को कहती है ताकि वो उसके लिए डम्पलिंग बना सके। जब डम्पलिंग बन जाते हैं तो जैन उन्हें आराम से खा जाता है। वैसे जैन भी हर हाल में जवान दिखना चाहता था और उसके लिए वो भी किसी भी हद तक जा सकता था। कुछ दिनों बाद ली ने कई दिनों से डम्पलिंग नहीं खाए थे और ना ही मीरा ने उसे कोई फोन किया था। अब ली के शरीर से जो बदबू आ रही थी वो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। दरअसल जैन से मिलने के बाद मीरा पूरी तरह से बदल गई थी। उसने फैसला कर लिया था कि वो पहले जैन को जवान करेगी और फिर उससे शादी कर लेगी ताकि उसकी जिंदगी आराम से कट सके। एक दिन जब मीरा सैलून में थी तो ली उसके पास आकर उससे मदद मांगती है, लेकिन मीरा उससे कहती है, अब मैंने डम्पलिंग बनाना छोड़ दिया है, अब मैं आराम से अपनी जिंदगी जीना चाहती हूँ और मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती। यह सुनकर ली उसे मोटी रकम का लालच भी देती है ताकि वो उसकी बात मान जाए, लेकिन मीरा को अब पैसों की जरूरत नहीं थी क्योंकि उसने जैन पर काबू पा लिया था जिसके पास बहुत सारा पैसा था। कुछ दिनों बाद ली एक लेडीज हॉस्पिटल में बैठी थी और वो डॉक्टर से कहती है, याद रखना डॉक्टर, अबॉर्शन के समय बच्चे की मौत नहीं होनी चाहिए। माँ को चाहे जितना मर्जी दर्द हो, लेकिन मुझे बच्चा हर हाल में जिंदा चाहिए। दरअसल ली अब पैसों के दम पर खुद ही बच्चों का इंतजाम करने लग गई थी क्योंकि मीरा ने तो उसकी मदद करने से इनकार कर दिया था। उसने मीरा को डम्पलिंग बनाते हुए कई बार देखा था, जिस कारण उसे भी डम्पलिंग बनाने आ गए थे। अब ली एक हॉस्पिटल से अनबॉर्न बेबीज खरीद लेती थी और फिर उनका मीट डम्पलिंग में डालकर खा जाती थी। कहानी के आखिर में जैन और मीरा एक हो जाते हैं, जबकि ली उनसे अलग रहने लग गई थी। इन तीनों ने जवान रहने के लिए जो कुछ किया उसे देखकर हम इन्हें इंसान तो बिल्कुल नहीं कह सकते। आपकी राय में ऐसे लोगों को क्या कह सकते हैं? इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर भेजिएगा। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।